भगवान गणेश सभी देवताओं में प्रथम पुझ्ज हैं। किसी भी शुबकारी की शुरुवात से पहले भगवान गणेश की पूजा अर्चना की जाती है। भगवान गणेश को समर्पित एक प्रसुद मंदिर है। इसकी गिंती देश के सबसे व्यस्त धार्मिक स्थलों में की जाती है। गणपती बप्पा के दर्शन के लिए यहां पर हजारों की तादाद में देशी विदेशी, शद्धालों और परेटकों का आना जाना लगा रहता है। दार्मिक मानेता के मताबे के आपर सच्चे मन से मांगी गई मुराद जरूर पूरी होती है। सिर्विनायक मंदिर हर साल भारी दान भी प्राप्त करता है। इसलिए इसकी गिंती भारत के सबसे अमीर मंदिरों में की जाती है। यहां दर्शन करने के लिए वालिवर्ड स्टार से लेकर नेता बड़े उड्योगपतियों का आना जाना यहां पर भगवान के दर्शनों के लिए लगा रहता है। आज हम आपको सिद्विनायक मंदिर से जुड़े कुछ उन रोचक तत्यों से रूबरू करवाने जा रहे हैं जिनके बारे में ज्यादातर लोगों को पताई नहीं है। आए जानते हैं इस मंदिर और यहां पर विराजमान भगवान गणेश से जुड़ी कुछ खास दिल्चस्क बातों के बारे में। यह माना जाता है कि भगवान गणेश की पत्मा काले पत्थर से बनाई गई है जिसकी सून दाई तरफ है यह भगवान गणेश अपनी दौनों पत्नी रिद्धी और सिद्धी के साथ विराजमान हैं। यह प्रतिमाय देखने में काफी आकर्शक नजर आती हैं। मंदिर के दर्शन करना काफी शुब माना जाता है। मंदिर के अंदर चांदी से बनी चुहों की दो बड़ी मूर्तियायां पर मौजूद हैं। कि अगर आप उनके कानों में अपनी च्छाएं प्रकट करते हैं तो वे आपका संदेश भगवान गणेश तक पहुचा देते हैं। इसलिए इस धार्मिक क्रिया को करते हुए आपको बहुत से श्रत धालू इस मंदिर में नजर आजाएंगे। तो ये हैं सिद्विनायक मंदिर से जुड़े कुछ रोचक तथे जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। पूरा करते हैं। मानेता है कि ऐसे गणपती बहुत ही जल्दी पसंद होते हैं तो उनकी जल्द ही वो कुपित भी हो जाते हैं। यह तो सिद्विनायक के भक्त दुनिया की हर कौने में मौजूद हैं। लेकिन महराष्ट में इनके भक्त सबसे ज़्यादा हैं। आपको बताने कि भारत के पसिद्विनायक मंदिर का निर्माण 19 नवंबर 1801 को एक लक्षमन विथू पाटिल नाम के एक स्थाने ठेकिदार के द्वारा करवाया गया था। बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि इस मंदिर के निर्माण में लगने वाली राशी एक किसान महिला ने दी थी जिसके कोई संतान नहीं थी। वो इस मंदिर को बनवाने में मदब करना चाहती थी ताकि भगवान के आश्यरवास से कोई भी महिला बांज नहीं हो, सबको संतान की प्राक्ति हो। इस मंदिर के त्वार हर धर्म जाती के लोगों के लिए खुले रहते हैं। यहां किसी के आने पर कोई मनाई नहीं है। बेल पर भी जरूर क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की जानकरी आप तक सीधे ही पहुंच सकें।